नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के विरोध में 20 मार्च को सीएम आवास का घेराव करेंगे छात्र। नियोजन नीति मामले में आगामी सोमवार को छात्र मुख्यमंत्री आवास के सामने विरोध प्रदर्शन करते हुए अधिकार यात्रा निकालेंगे। इसकी जानकारी Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने प्रेस वार्ता के दौरान दी है। उन्होंने बताया है कि 20 मार्च को मोराबादी से पैदल मार्च करते हुए आंदोलनकारी मुख्यमंत्री आवास जाएंगे और आवास का घेराव करेंगे। छात्रों ने बताया है कि इस नियोजन नीति में बदलाव के लिए मांग करने पर भी चूंकि राज्य सरकार के द्वारा कोई निर्णय निकल कर सामने नहीं आया है और मुख्यमंत्री ने खुद कुछ नहीं कहा है, इसलिए उन्होंने आवास घेराव करने की तैयारी की है। छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि आगामी 20 मार्च 2023 को पूर्व निर्धारित विधानसभा घेराव कार्यक्रम को प्रति स्थगित करते हुए मुख्यमंत्री आवास घेराव कार्यक्रम तय किया गया। चूँकि विधानसभा में पक्ष विपक्ष के विधायक द्वारा लगातार आवाज़ उठाया जा रहा है, लेकिन मुख्यमंत्री नियोजन नीति मामले पर चुप हैं, इसलिए छात्रों ने सर्वसम्मति से मोराबादी बापू वाटिका से मुख्यमंत्री आवास तक अधिकार मार्च करते हुए मुख्यमंत्री आवास घेराव करने का निर्णय लिया है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी में अगले दो दिनों के दौरान भी घने बादल छाए रहेंगे। 19 और 20 को भी आंधी बारिश होने के आसार जताए गए हैं। कहीं-कहीं इस दौरान वज्रपात होने के अनुमान जताए गए हैं। बारिश हल्के से मध्य दर्जे की होगी। दोनों दिन हवा 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेगी। बता दें, राजधानी के कई हिस्सों में शनिवार को भी तेज हवा के साथ बारिश हुई है। इससे मौसम ठंड हो गया है। करीब एक मिलीमीटर बारिश हुई। बारिश होने और तेज गति से हवा चलने के कारण यहां 48 घंटे में तापमान 4 डिग्री नीचे आ गया है। न्यूनतम और अधिकतम तापमान दोनों का पारा गिरा है। इससे रात के दौरान ठंड बढ़ गई है। cm Hemant ने कहा, कागजों पर नहीं धरातल पर योजनाओं को उतारने में रखते हैं विश्वास। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार कागजों पर नहीं बल्कि धरातल पर योजनाओं को उतारने में विश्वास रखती है। पूर्ववर्ती सरकार ने कार्य योजनाएं सिर्फ कागजों पर ही बनाई, लेकिन उनकी सरकार ने योजनाओं को कागज के साथ साथ धरातल पर जाकर उतारने का काम कर दिखाया है। मुख्यमंत्री शनिवार को ये बातें एक निजी चैनल में आयोजित कार्यक्रम में कही। उन्होंने कहा है कि वैश्विक महामारी के समय यहाँ के गरीब, किसान, मजदूर, जरूरतमंद लोगों के लिए हमारी सरकार ने जीवन यापन के कई द्वार भी खोलने का काम किया। स्वरोजगार की कई योजनाएं संचालित की गई। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार आपके द्वार तथा आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत पंचायत पंचायत गांव-गांव में जाकर हमारी सरकार ने लोगों को विभिन्न योजनाओं से जोड़ने का काम किया है।
सरकारी स्कूलों के शिक्षकों के स्थानांतरण के लिए टाइमलाइन जारी। सरकारी स्कूलों के शिक्षकों के ट्रांसफर की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सरप्लस टीचर ट्रांसफर के लिए टाइमलाइन जारी कर दिया है। टाइमलाइन के अनुसार डीईओ व डीएससी को आवश्यक प्रक्रिया पूरी करने को कहा गया है। पहले सरप्लस शिक्षकों का ट्रांसफर होगा, उसके बाद सामान्य शिक्षकों को मौका मिलेगा। जानकारों का कहना है कि चिन्हित सरप्लस शिक्षकों के लिए 28 मार्च तक ट्रांसफर पॉलिसी रूल जारी किया जाएगा। वहीं सरप्लस शिक्षकों के ट्रांसफर के लिए पोर्टल में 1 अप्रैल तक सरप्लस शिक्षकों की सूची और वैकेंसी जारी की जाएगी। विभिन्न प्रक्रिया पूरी करने के बाद डीईओ और डीएससी 5 मई तक वेरिफिकेशन करेंगे। वहीं 30 जून तक अंतिम रूप से स्थानांतरण कर दिया जाएगा। स्पेशल केस यानी कि असाध्य रोग से पीड़ित व अन्य लोगों को 25 अप्रैल तक डीईओ और डीएससी के पास निर्धारित फॉर्मेट में आवेदन देना होगा। शनिवार को शिक्षा सचिव का संबंधित पत्र शिक्षकों के बीच सोशल मीडिया में चर्चा का विषय बना रहा। Jharkhand में मिला H three N two influenza का पहला मरीज। Jharkhand में H three N two virus ने दस्तक दे दी है। पहला मामला जमशेदपुर में मिला है। इसकी पुष्टि civil surgeon doctor Jujhar Manjhi ने की है। रिपोर्ट आने के बाद मरीज को टीएमएच के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया है। बता दें H three N two virus की पुष्टि सिविल सर्जन जुझार मांझी ने की है। इस केस के सामने आने के बाद स्वास्थ्य विभाग हाई अलर्ट मोड में है। सभी अस्पतालों को अलर्ट कर एहतियातन बरतने का निर्देश दे दिया गया है। बता दें सिविल सर्जन जुझार मांझी ने बताया है कि संभावित लक्षण वाले अब तक 22 मरीजों का सैंपल जांच के लिए माइक्रोवायरोलॉजी डिपार्टमेंट को भेजा गया था, जिसमें एक महिला मरीज में उक्त वायरस की पुष्टि हुई है। महिला की उम्र अड़सठ वर्ष है। सांसद संजय सेठ ने पर्यटक मित्रों को किया सम्मानित। हुंडरू में 12 मार्च को पर्यटक मित्रों ने हजारीबाग के एक परिवार की जान बचाई थी। शनिवार को उन सभी पर्यटक मित्रों को सांसद संजय सेठ ने अपने कार्यालय बुलाकर उन्हें सम्मानित किया है। इस दौरान सांसद ने सभी पर्यटक मित्रों को प्रशस्ति पत्र और राज्यसभा के पूर्व सांसद श्री महेश पोद्दार के द्वारा भेजे गए पच्चीस हजार रुपये का चेक पुरस्कार स्वरूप उन्हें प्रदान किया। पर्यटक मित्रों से संवाद के क्रम में सांसद ने उनसे जानना चाहा कि किन किन परिस्थितियों में यह दुर्घटनाएं हो रही है, हम इन्हें कैसे रोक सकते हैं। पर्यटक मित्रों ने सांसद को ऐसे पर्यटन क्षेत्र में होने वाली दुर्घटनाओं और उसके कारणों से अवगत कराया। इसके साथ ही पर्यटक मित्रों ने Ranchi के पर्यटन स्थलों में सुविधाएं बढ़ाने और वहां की समस्याओं के बारे में सांसद को जानकारी दी। सरहुल को लेकर Ranchi जिला प्रशासन ने की सरना समितियों के साथ बैठक। सरहुल पर्व के मद्देनजर 18 मार्च 2023 को उपायुक्त Ranchi श्री राहुल कुमार सिन्हा एवं वरीय पुलिस अधीक्षक Ranchi श्री किशोर कौशल ने शहर के विभिन्न सरना स्थलों का निरीक्षण किया। इस दौरान आरक्षी अधीक्षक नगर श्री एस जैन, अपर जिला दंडाधिकारी Ranchi श्री आर एन आलोक, उप समाहर्ता जिला नजारत Ranchi एवं अन्य संबंधित पुलिस प्रशासनिक अधिकारी उपस्थित थे।
उपायुक्त Ranchi राहुल कुमार सिन्हा एवं वरीय पुलिस अधीक्षक श्री किशोर कौशल द्वारा सीरम टोली, सरना टोली एवं हातमा स्थित सरना स्थलों का निरीक्षण किया गया, जहां आला अधिकारियों द्वारा सरना समितियों से बेहतर व्यवस्था हेतु बातचीत भी की गई। उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने कहा है कि समिति द्वारा सरना स्थलों पर लाइट, सड़क समतलीकरण, जलापूर्ति, मोबाइल टॉयलेट आदि की व्यवस्था बेहतर करने के लिए समितियों को राय दी गई है। Jharkhand बिहार में पहली बार थ्री तकनीक से जबड़े का ट्रांसप्लांट। Jharkhand बिहार में पहली बार Ranchi में एक मरीज के पूरे जबड़े का सफल प्रत्यारोपण किया गया। पहले कृत्रिम जबड़ा बनाया गया, इसके बाद थ्री तकनीक से मेडिका के डॉक्टरों की टीम ने पूरे जबड़े का सफल प्रत्यारोपण किया है। आपको बता दें कि कैंसर की वजह से उस मरीज का जबड़ा पहले निकाल दिया गया था। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी योजना के तहत यह सर्जरी की गई है। राजधानी Ranchi के मेडिका अस्पताल में शनिवार को थ्री तकनीक से पहली बार पूरे जबड़े का प्रत्यारोपण किया गया। अस्पताल में डॉक्टरों की टीम ने पहली बार पूरे जबड़े का प्रत्यारोपण करने में सफलता हासिल की है। 24 मार्च को निकाला जाएगा सरहुल जुलूस। सरहुल को लेकर शुक्रवार को डीसी की अध्यक्षता में शांति समिति की बैठक हुई। केंद्रीय शांति समिति और आदिवासी संगठनों के सदस्यों ने सरहुल पर्व के दौरान बेहतर व्यवस्था को लेकर कई सुझाव दिए। साफ सफाई, जलापूर्ति, अवैध शराब की बिक्री पर रोक, सरना स्थल पर निर्बाध बिजली आपूर्ति, महिला आरक्षियों की प्रतिनियुक्ति से संबंधित कई सुझाव सदस्यों द्वारा दिए गए। पूर्व मंत्री गीता श्री उरांव ने कहा है कि पिछले साल हुए सर्वेक्षण में सरहुल महोत्सव की शोभा यात्रा को पांचवा स्थान प्राप्त हुआ। ऐसे में जिला प्रशासन की जिम्मेदारी बनती है कि पर्व को सुव्यवस्थित तरीके से संपन्न कराया जाए। डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने कहा है कि समितियों के सभी सुझावों पर अमल किया जाएगा। महिलाएं रोजगार क्षेत्र से जुड़े तो देश का विकास संभव, राज्यपाल। राज्य में जेएसएलपीएस महिलाओं को प्रशिक्षित कर रोजगार के मौके उपलब्ध करा रही है। इससे महिला का आर्थिक विकास हो रहा है। यदि 50 प्रतिशत महिलाएं रोजगार के विभिन्न क्षेत्रों से जुड़ जाए तो देश का विकास संभव है। देश के समग्र विकास के लिए महिला और पुरुष दोनों का सशक्त होना जरूरी है। उक्त बातें राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कही। गिरिडीह के सात क्रिकेट खिलाड़ियों का Jharkhand अंडर चौदह कैंप में चयन। गिरिडीह के क्रिकेट खिलाड़ियों में प्रतिभा की कमी नहीं है। एक के बाद एक जिला के क्रिकेट खिलाड़ी अन्य राज्यों में जाकर बेहतर खेल का प्रदर्शन कर रहे हैं। बता दें, गिरिडीह के सात क्रिकेट खिलाड़ियों का चयन जेएससीए के अंडर चौदह कैंप के लिए किया गया है। इनमें करण कुमार, नितिक राज, उत्सव साहू, रंजन कुमार, अभिमन्यु कुमार पटवा, शिवम सागर मिश्रा, मोहन कुमार शामिल हैं। सभी खिलाड़ी फिलहाल Ranchi में जेएससीए स्टेडियम में प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। आने वाले दिनों में Jharkhand अंडर चौदह क्रिकेट टीम में शामिल होकर अपने खेल का प्रदर्शन करेंगे। इन खिलाड़ियों के चयन होने के बाद जिला के क्रिकेट खिलाड़ियों में हर्ष है।
केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा, केंद्र की योजनाएँ को घर घर तक पहुंचाए। सिमडेगा जिला कार्यालय में भाजपा की बैठक हुई। इसमें केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुख्य रूप से उपस्थित थे। बैठक में जिला के पदाधिकारी, सभी कार्यकर्ता, मंडल अध्यक्ष व अल्पकालीन विस्तारकों ने भाग लिया। अध्यक्षता करते हुए जिला अध्यक्ष लक्ष्मण बड़ाइक ने केंद्रीय मंत्री का स्वागत करते हुए कार्यकर्ताओं को प्रदेश द्वारा निर्देशित सभी कार्य समय पूरा करने का आग्रह किया। बैठक में केंद्रीय मंत्री ने कहा कि सिमडेगा की जनता ने मुझे वोट देकर स्नेह दिया है, उनकी आवाज़ संसद में गूंजती है। यह सिमडेगा की जनता का आशीर्वाद से ही संभव हो पाया। उन्होंने कहा है कि अल्पकालीन विस्तारक का कार्य बूथ को सशक्त बनाने की है, उन्हें कंधे पर है सशक्त बूथ का निर्माण करने की जिम्मेदारी है। गुमला में फसलों का हो सकता है नुकसान, अलर्ट जारी। मौसम खराब होने से गेहूँ, सरसों, फल, सब्जियों व दलहनी फसलों को नुकसान होने की संभावना बढ़ गई है। अभी दो से तीन दिनों तक मौसम खराब रहने की संभावना है। इस दौरान बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हो सकती है। इसको देख प्रशासन ने अलर्ट जारी किया है। चूँकि गुमला जिला मध्य Jharkhand में अवस्थित है, गुमला में बारिश व ओलावृष्टि होने की संभावना है। ओलावृष्टि होने की स्थिति में गेहूँ, सरसों, विभिन्न प्रकार की फल व सब्जियाँ व दलहनी फसल खराब हो सकती है। Jharkhand विधानसभा में उठा डोभा घोटाला का मामला। गुमला जिले में बीस हजार से अधिक डोभा गायब है। यह मुद्दा विधानसभा सत्र के दौरान उठा है। गुमला विधायक भूषण तिर्की ने विधानसभा में अपने भाषण के दौरान गुमला जिले में डोभा खोदने में हुए घोटाले का मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा है कि पूर्व की सरकार के समय करोड़ों रुपए के डोभा घोटाला हुआ है। बता दें कि गुमला जिले में डोभा निर्माण में खूब खेल हुआ है। तालाब व गड्ढा को डोभा दिखाकर पैसा निकाल लिया गया है। छोटे तालाब को डोभा का रूप दे दिया गया है। कहीं दस फीट गहरा गड्ढा खोदा गया, वहीं पाँच से छः फीट गड्ढा खोदकर भी पैसा निकाल लिया गया है। पलामू टाइगर रिजर्व में दिखा बाघ। Jharkhand के टाइगर रिजर्व में एक बाघ देखा गया है। इसका प्रत्यक्ष फोटो भी सामने आ गया है। यह बाघ पलामू टाइगर रिजर्व के कुटकू वन प्रक्षेत्र में स्पष्ट किया गया। यह नर बाघ है। बताया जा रहा है कि नर बाघ पिछले दो दिन से इसी क्षेत्र में घूम रहा है। अब तक दो मवेशियों को भी मारकर खा चुका है। पलामू टाइगर रिजर्व के नॉर्थ डिवीजन के डिप्टी डायरेक्टर कुमार प्रजेश कांत जेना ने स्वयं इस बाघ की तस्वीर ली है। बाघ देखे जाने के बाद इलाके में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। सभी वनकर्मियों को पूरी चौकसी बरतने का निर्देश दे दिया गया है। झमाझम बारिश से गिरा पारा, वज्रपात से तीन पशुओं की मौत। गढ़वा जिले में बीते 16 मार्च से मौसम का मिजाज बदल गया है। यहां तक कि अचानक बादल छाने एवं बूंदाबूंदी से दिन में भी सड़क पर चल रहे वाहनों को रोशनी की जरूरत पड़ रही है। बताया जा रहा है कि लगातार 20 मार्च तक मौसम की यही स्थिति बनी रहेगी। इस दौरान आकाश में बादल छाने के साथ ही लगभग सभी क्षेत्रों में बीच बीच में कमोबेशी बारिश हो रही है। इसी क्रम में गरज के साथ वज्रपात से तीन पशुओं की मौत हो गई है। तेज हवा से सीआरपीएफ का अस्थायी कैंप पूरी तरह से उजड़ गया है।
सदन में हंगामे के बीच छब्बीस सौ नब्बे करोड़ की अनुदान मांग पारित। विधानसभा में शनिवार को विपक्ष के बहिष्कार के बीच अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक कल्याण के लिए छब्बीस सौ नब्बे करोड़ रुपए की अनुदान मांग पारित हुई। इस दौरान जहां भाजपा ने आदिवासी भावनाओं से खिलवाड़ करने का आरोप लगाया, वहीं कांग्रेस और झामुमो ने इसे सबकी सरकार करार दिया। विपक्ष की ओर से कटौती प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब देते हुए मंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि सबसे पहले राज्य की सामाजिक और बुनियादी व्यवस्था को मजबूत करना है। ग्रामीण क्षेत्रों के विद्यार्थियों को शहरों में शिक्षा ग्रहण में परेशानी नहीं हो, इसका ध्यान में रखकर Ranchi, जमशेदपुर, हजारीबाग, dumka, देवघर, चाईबासा, गोड्डा में बहुमंजिला छात्रावास का निर्माण कराया जाएगा। पर्यावरण बचाना राज्य सरकार की जिम्मेदारी। साहेबगंज के राजमहल पहाड़ियों को अवैध खनन और उससे होने वाले वायु एवं जल प्रदूषण को लेकर एनजीटी में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान राज्य के पर्यावरण सचिव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एनजीटी की कार्रवाई में शामिल हुए। एनजीटी ने छह सालों में राज्य में होने वाले अवैध खनन और प्रदूषण को लेकर जारी आदेशों का जिक्र करते हुए कहा है कि ट्रिब्यूनल के आदेश का पालन नहीं किया गया। एनजीटी ने अपने आदेश में सवाल उठाते हुए कहा है कि राज्य में कानून का शासन होने के बाद ऐसी अराजकता कैसे हो सकती है। पर्यावरण रक्षा करना राज्य की जिम्मेदारी है। Ranchi में पोषण सखियों का प्रदर्शन। पोषण सखियों ने पूर्व घोषित कार्यक्रम के तहत शनिवार को विधानसभा के पास प्रदर्शन किया। हालांकि पुलिस ने इसके लिए पहले से तैयारी की थी। पोषण सखियां जैसे ही विधानसभा की तरफ बढ़ने लगी, उन्हें बीच में ही रोक लिया गया। इस दौरान कई पोषण सखियों ने जबरन बैरिकेडिंग को पार करने की कोशिश की, जिससे धक्का मुक्की जैसी स्थिति बन गई। पोषण सखियां अपनी कई मांगों को लेकर पिछले कई दिनों से लगातार प्रदर्शन कर रही हैं। बता दें, पोषण सखियों का कहना है कि वे लोग पिछले कई सालों से आंगनबाड़ी केंद्र में महज दो हज़ार रुपये में काम कर रही थी, लेकिन 2022 में सरकार ने उनकी ये नौकरी छीन ली, जिसकी वजह से वे सड़क पर आ गई हैं। उनका कहना है कि नौकरी नहीं होने के कारण उनके सामने भुखमरी जैसी स्थिति है। अलग अलग किए गए स्कूलों को मर्ज करेगी सरकार। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि सरकार पिछली सरकार में अलग अलग किए गए स्कूलों को मर्ज करेगी। इसके लिए उपायुक्तों से रिपोर्ट मांगी गई है। सरकार ड्रॉप आउट रोकने को लेकर भी गंभीर है। कैसे बच्चे उच्च शिक्षा तक पढ़ाई करें, इसको लेकर रणनीति तैयार कर रही है। गुणवत्तायुक्त शिक्षा भी सरकार की प्राथमिकता में है। गर्मी के कारण स्कूलों के तय किए गए समय की भी सरकार समीक्षा करेगी। बच्चों को परेशानी नहीं होगी। राज्य की साक्षरता दर सुधारने को लेकर भी सरकार गंभीर है। इसको नब्बे फीसदी तक लेकर जाने का लक्ष्य रखा गया है। धन्यवाद।